हालो और मैंने पीवी थोड़ा था एक बाद फिर स्वाग आते हैं आप सभी लोगों का एक नए और फ्रेज शुड़ों में आज के शुड़ों में मैं कैसा श्यूर कुरूंगा जिन लोगों ने डीफार्म का अडमिशन लिया है 2022-23 में उनको लिए ही यह काफी इंपॉर्ट रेगुलेशन 2022 तो आप सभी को पता होगा कि 2022 का यह एक जिट का जो है पूर रेगुलेशन है जो कि 2022 से लागू होने हो ला था लेकिन कुछ दूनों के लिए यह यहां पर होल पे था लेकिन आभी जो अप्डेट आ रही है आप चेक कर सकते हैं लेकिन लास्ट कॉलम में इ इसमीटिंग हेल्व ऑन 28 जनवरी 2023 इसदेट पर जो है वो मीटिंग हो थी PCI की हैस डिसाड़ देट एग्जित एक्जेमिशन अंडर दीप्लोमा इन फार्मस एक्जित एक्जामिशन रेगुलेशन 2022 इसलिपार्मा कोर्सेस तो इसका मतलब यह है कि 23 जनवरी 2023 को जो है वो PC है कि हाँ पर मेटिंग हुई थी और जो भी रेगुलेशन है यहां पर डिप्लोमाइण एक्जीट एग्जाम पर देने होगी एक्जीट एग्जामेशन के बाद एक रिस्टर फार्मसेश यहां पर बन सकते हैं तो यही थी इंपोर्डन अप्डेट यहां पर निकल के आ है कल की डेट पर नोटिफिकेशन आया था और आज जो है वो नोटिफिकेशन यहां पर आपके साथ शेयर करूंगा कि जिनका भी अड्मिशन डीफाम का इस एर का है तो उन सभी लोगों को जो है वो एक्जीट एक्जाम देना पड़ेगा एक्जीट एक्जाम क्वालिफाय करने के बाद ही आपको जो है वो फार्मसिस का रजिस्टेशन यहां पर आपका हो जाएगा आप रजिस्टर फार्मसिस करें लागों जब आप एक्जीट बास में दे रखें वहां से आप आने वह लग बीट के लिए मुझे जॉइन कर सकते हैं तो आज करें इतना ही फिर मिलते हैं अगर खाल खेजा हिन वंदे मातरूं